Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ class 11th की English की जो आपकी woven words book है उसकी पोम नंबर 3 जिसका नाम है coming. आज कवर करूँगी मैं उसकी summary and understanding the poem के सेक्शन के अंदर सारे important questions and answers. Okay, अगर आपने मेरे इस पोम के एक्सप्लेनेशन का Video नहीं देखा है तो आप जल्दी से जाइए और देख के आइए, क्योंकि अनीशा मैम ने आपके लिए वो भी रेडी करके रिलीज कर दिया है। Okay, so let's begin with our summary. The poem Coming by Philip Larkin begins with the poet stating that he is living within a world that is filled with a certain kind of emotional physicality. तो ये जो पोम आज हम पढ़ रहे हैं जिसका नाम है coming, इसके पोएट हैं फिलिप लार्किन। ये जब पोम स्टार्ट करते हैं, जब बिगिन करते हैं, शुरुआत करते हैं, तो पोएट हमें ये बताते हुए शुरुआत करते हैं कि ये जो वर्ल्ड है, ये जो दुनिया है, बहुत ज़्यादा इमोशनल फिजिकलिटी से भरी हुई है। यानी लोगों को बहुत ज़्यादा दुख है, दर्द है, पीड़ा है अपनी लाइफ में। और खुद पोएट का क्या इमोशनल फिजिकलिटी की प्रॉब्लम थी कि पोएट जो थे वो अपने बचपन में स्टैमर करते थे, हकलाने की प्रॉब्लम थी। तो उनका चाइल्डहुड जो था काफ़ी बोरिंग गया, क्योंकि उन्होंने दुनिया को खुद से दूर कर दिया, यानी खुद अपने आप दुनिया से दूर हो गए वो, क्योंकि दूसरे उनका मजाक उड़ाते थे, बुली करते थे, इसलिए उनका जो बचपन का डेली रूटीन था, जो टाइम टेबल डेली का चलता था, वो काफ़ी बोरिंग था। तो ये उनकी खुद की इमोशनल फिजिकलिटी की प्रॉब्लम थी। He gives an example of this particular evening which is simply perfect. फिर वो बताते हैं एक पर्टिकुलर शाम के बारे में जो कि समर सीजन की इवनिंग के बारे में है, सनसेट का टाइम है, जो बहुत ही परफेक्ट सनसेट डिस्क्राइब करा है उन्होंने। उन्होंने बताया है कि लाइट काफ़ी फैली हुई है, क्यों? क्योंकि सूरज ढल गया तो आसमान में येलो कलर की पूरी लाइट फैल गई है, चिल हो गया है, यानी सूरज के ढलने के बाद, सनसेट के बाद काफ़ी ज़्यादा मौसम जो है वहाँ पे ठंडक हो गई है। And the yellow colour of the sky, और जो आसमान है पूरा येलो कलर से भर गया है, बिल्कुल क्लियर हो गया है। It is depiction of a beautiful summer sunset. और समर सीजन में जो सनसेट होता है, जो सूरज ढलने का समय होता है, उसको ब्यूटीफुली डिपिक्ट किया है, यानी दर्शाया है पोएट ने अपनी पोएम के through. The world around the poet is filled with the sound of a thrush bird singing from within the garden. फिर पोएट बताते हैं कि मेरे आसपास मानो एक दुनिया है, एक ऐसा गार्डन है जहाँ पे थ्रश नाम की छोटी सी बर्ड, ये थ्रश क्या है, एक बर्ड का नाम है जो गाना गाती है, हमिंग करती है। तो वो गाना गा रही है और ऐसा लग रहा है कि उस बर्ड ने पूरा गार्डन अपने उस सॉन्ग से भर लिया है। अब वो जो ये सॉन्ग गा रही है वो एक ऐसा सॉन्ग गा रही है जैसे इसने कुछ अचीव कर लिया हो, कुछ पा लिया हो, तो खुशी में वो पूरा सॉन्ग गा रही है। The bird sings the song of the achievement which is not possible within the brickwork, that is the walls or the barriers of the garden. अब पोएट ये दर्शाते हैं कि वहां पर एक गार्डन है और गार्डन के चारों तरफ ब्रिक वर्क है।
ब्रिक वर्क यानी ईंटों का काम। इन ब्रिक वर्क से पोएट का मतलब है कि चारों तरफ उस गार्डन के दीवारें हैं। अब जहाँ दीवारें होती है मतलब समझो वहाँ बैरियर है, वहाँ रुकावट है, वहाँ से ना बाहर से कुछ अंदर आ सकता है ना अंदर से बाहर कुछ जा सकता है। तो पोएट के कहने का मतलब ये है कि उस चार दीवारी का जो गार्डन है उसके अंदर जो थ्रश नाम की बर्ड है गाना गा रही है, अचीवमेंट का गाना गा रही है, जहाँ पर ना अंदर, अंदर से बाहर या बाहर से अंदर कुछ न्यू थॉट्स, कुछ न्यू आइडियाज़, कुछ न्यू, अ, व्यूज़ बाहर से अंदर उस गार्डन में आ नहीं सकते, यानी वहाँ पर कोई कुछ अचीव नहीं कर सकता नया। लेकिन फिर भी वो बर्ड इतनी मोटिवेटेड है कि अचीवमेंट का गाना गा रही है, यानी उसके अंदर सोचो कितना होप, कितनी उम्मीदें हैं अच्छी चीज़ों के आने का। तो जो पोम का नाम है coming, coming यानी बुरा समय चला जाएगा और अच्छा वक्त कम यानी आएगा। The poet describes it as if being fresh peeled as it have it as if it has never sung before. तो पोएट डिस्क्राइब करते हैं उस थ्रश बर्ड की सॉन्ग और आवाज़ को फ्रेश पील्ड, यानी ऐसी, ऐसा लग रहा था कि उस बर्ड ने शायद पहले कभी गाना नहीं गाया है, वो पहली बारी फ्रेश नया ताज़ा गाना हम सबके लिए गा रही है। All of these elements are so strong that they surprise the houses of the neighborhood. और आसपास में नेबरहुड में जितने भी हाउसेज हैं, घर हैं, घरों की रूफ्स हैं, यानी जो छतें हैं, वो बहुत सरप्राइज हैं, वहाँ के लोग बहुत सरप्राइज हैं इतना ब्यूटीफुल सनसेट देख के, थ्रश बर्ड का ब्यूटीफुल सॉन्ग सुन के। In the second half of the poem, the poet is looking forward for the coming of spring season and wishes for its swift arrival. अब पोएम के जो सेकेंड हाफ था, पोएम का जो सेकेंड हाफ था, उसमें पोएट क्या बोल रहे हैं कि क्योंकि गर्मी का समय है, बहुत कड़कती धूप है, सब गर्मी में परेशान होते हैं, तो पोएट ये चाह रहे हैं, पोएट जैसे जैसे वो बर्ड गाना गा रही है और वो ये गाना गा रही थी कि अचीवमेंट से रिलेटेड कुछ सॉन्ग, और वो ये भी गा रही थी कि जल्दी स्प्रिंग सीजन यानी वसंत का मौसम आ जाएगा जो थोड़ा ठंडक वाला होता है। तो पोएट के कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि पोएट चाहते हैं कि जल्द से ये गर्मी का जो मौसम है, गर्मी का परेशानी का जो मौसम है चला जाए और अच्छा स्प्रिंग सीजन जल्दी स्विफ्ट अराइवल यानी प्यार से जल्दी से आ जाए। तो पोएट के कहने का मतलब यहाँ पे ये था कि लाइफ में भी लोगों के जब बुरे दिन होते हैं वो सिर्फ कुछ टाइम के लिए होते हैं, वो डेफिनेटली जाएंगे और अच्छे दिन आएंगे। जैसे गर्मी के दिन हमेशा नहीं रह सकते, ठंडे वसंत के मौसम के स्प्रिंग सीजन के दिन आएंगे, वैसे भी लोगों की लाइफ के जो बुरे फेज बुरे वक्त हैं वो भी जाएंगे और अच्छे दिन डेफिनेटली आएंगे। The poet continues to state that the happiness he feels over the arrival of spring is comparable to that which a child feels, uh, child feels who sees a reconciliation between adults.
अब रिकंसाइलेशन क्या होता है? जब बड़े छोटे बच्चों को कुछ रिकंसाइल करते हैं, यानी कुछ समझाते हैं अच्छी बातें, और उन छोटे बच्चों को कुछ समझ में नहीं आती क्योंकि वो छोटे बच्चे हैं, उनका तो अपना खुद का दिमाग है, उनका धीरे धीरे अभी दिमाग डेवलप हो रहा है चीज़ों को ऑब्जर्व करके। तो पोएट कह रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि स्प्रिंग सीजन इतनी जल्दी आ जाए कि जैसे समझो कल आ जाए, जो कि पॉसिबल नहीं है क्योंकि अभी तो समर सीजन पूरा चलेगा, फिर स्प्रिंग आएगा। तो पोएट कहते हैं मुझे, मैं उस बच्चे की तरह बिहेव करने लग गया था जिनको छोटे, जिन छोटे बच्चों को बड़े समझाते हैं, रिकंसाइल करते हैं कि बेटा ऐसे नहीं करो, ये अच्छा नहीं है, ये बुरा है, और बच्चे समझते नहीं है, हंसी मजाक में बातों को ले लेते। तो कहता है मैं छोटे बच्चों जैसे बिहेव कर रहा हूँ कि जल्दी से स्प्रिंग सीजन आ जाए। He does not know why it makes him so happy but it does. तो पोएट कहते हैं मुझे नहीं पता कि क्यों मुझे इस चीज़ से इतनी खुशी मिल रही कि जल्दी से स्प्रिंग सीजन आ जाए, पर मुझे मिल रही है खुशी कि मेरे अच्छे दिन लाइफ में जल्दी आ जाए, क्योंकि पोएट बचपन में स्टैमर करते थे, जिस वजह से उन्होंने खुद को काफ़ी ज़्यादा क्या कर दिया था, दुनिया से अलूफ, अलग कर दिया था। The peace, joy and promise of spring rubs off on the poet and he is returned to a childish state of mind where he used to stammer and isolate himself. तो पोएट की लाइफ में यही खुशी काफ़ी थी कि अब स्प्रिंग सीजन यानी अच्छे दिन आएंगे, उससे उनको पीस यानी सुकून मिल रहा है, जॉय यानी खुशी मिल रही है, और ये स्प्रिंग सीजन जैसे अपने साथ क्या ला रहा है, एक प्रॉमिस, एक वादा ला रहा है कि मैं अपने साथ अच्छे दिन भी लाऊंगा। तो पोएट ये सब चीज़ें देख के अपने बचपन में, चाइल्डहुड में चले जाते हैं, जहाँ उन, जहाँ वो स्टैमर करते थे यानी हकलाते थे, उनको हकलाने की प्रॉब्लम थी, और वो अपने आप को आइसोलेट कर लेते थे यानी बिल्कुल अलग कर देते थे दोस्तों से दूर, जिस वजह से उनका चाइल्डहुड काफ़ी बोरिंग, काफ़ी डल सा गया। But now he is happy and feels that it was a bad phase of his life which passed with the time. पर अब पोएट खुश हैं, उस चीज़ से गुजर चुके हैं और उन्हें ये चीज़ समझ में आ गई है कि वो उनकी लाइफ का एक बैड फेज था जो बीतते हुए वक्त के साथ बीत गया और अब अच्छे दिन हैं। तो पोएट हमें यही समझाना चाहते हैं कि बुरे दिन जाएंगे और डेफिनेटली अच्छे दिन आएंगे, आपको बस स्ट्रॉन्ग खड़े रहना है उस बैड सिचुएशन के साथ, हार नहीं माननी। तो यहाँ पे हमारी summary खत्म होती है। Let's begin with our question and answers. Question number 1, what does the bird in the poem announce? How is this related to the title coming? तो पोम में एक बर्ड का मेंशन हुआ है, उस बर्ड का नाम है थ्रस्ट। ये एक सॉन्ग बर्ड है, यानी गाना गाती है, ठीक है। तो पोम में बर्ड क्या अनाउंस कर रही है, क्या बताना चाहती है हम रीडर्स को, और कैसे ये बर्ड रिलेटेड है हमारे पोएम के टाइटल coming से, दोनों में क्या रिलेशन है।
So the answer is the bird in the poem announced the arrival of the spring with its beautiful song. तो जो बर्ड है वो समर सीजन में गाना गा रही है और ये बताना चाहती है कि जल्द ही स्प्रिंग सीजन यानी अच्छा ठंडा वसंत का मौसम ज़रूर आएगा। और ये कैसे बताती है वो? अपना गाना गा के, अपनी खुशी इस तरीके से दर्शाती है। It is an indication that the nature is getting ready to welcome the spring. और ये एक इंडिकेशन, एक सिग्नल है कि हमारी कुदरत, हमारा जो नेचर है वो रेडी हो रहा है और समर सीजन के बाद किसको वेलकम करेगा? स्प्रिंग सीजन को, वसंत के मौसम को। The title coming, that something is going to come, here is a spring season that is going to come. तो जो टाइटल है हमारा coming, कि कुछ आने वाला है, तो वो यही बताना चाहता है कि क्या आने वाला है, स्प्रिंग सीजन है जो कि आने वाला है। और ये जो बर्ड गाना गा रही है वो इसीलिए गा रही है कि स्प्रिंग सीजन आने वाला है। Next question, question 2, why is the speaker's childhood described as a forgotten boredom? जो स्पीकर है यानी जो हमारे पोएट हैं, उनके बचपन को क्यों एज अ डिस्क्राइब करा गया, क्यों बताया गया कि उनका बचपना एक फॉरगॉटन बोर्डम था, यानी कि काफ़ी बोरिंग था जिसको वो भुलाना चाहते हैं। So the answer is the writer might not have any beautiful memories in this childhood. तो जो राइटर है यानी जो हमारे पोएट हैं, हो सकता है कि उनके बचपन में कोई अच्छी और ब्यूटीफुल यादें या मेमोरीज हो ही ना। As his daily routine contained a boring time table, क्योंकि उनका जो डेली रूटीन था उसमें काफ़ी बोरिंग टाइम टेबल था। वो रोज़ उठते थे, ब्रश करते थे, नहाते थे, खाते पीते थे, स्कूल जाते थे, तो उनका वो बोरिंग टाइम टेबल डेली चला पूरे बचपन। So he was not able to recall any activities that he did as a child, which means he has forgotten those things. तो इस, इसी वजह से ऐसा कुछ बचपन में उन्होंने कुछ अच्छा किया ही नहीं, कोई एक अच्छी कोई एक्टिविटी करी नहीं जिसको वो कभी रिकॉल करें या याद करें बड़े होने के बाद, जिसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं वो उन सारी बोरिंग चीज़ों को भूल चुके हैं, फॉरगॉट कर चुके हैं। Okay, next, what causes the element of surprise when the child comes on the scene of adult reconciling? Adult reconciling यानी जब बड़े छोटे बच्चों को कुछ समझाते हैं तो क्यों, अ, एक बच्चा सरप्राइज होता है या क्यों एक चाइल्ड को अजीब लगता है कि जब अडल्ट या बड़े उनको कुछ रिकनसाइल कर रहे हैं, कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं। So the answer is the poet is very happy that he forgot his childhood which was boring. अब पोएट जो है वो कहीं ना कहीं वैसे तो बहुत खुश हैं कि चलो अच्छा है मैं अपना बचपन का दिन टाइम जो है वो भूल चुका हूँ, क्योंकि वैसे भी मेरा बचपन तो बहुत बोरिंग निकला। Now he transformed into a child and is happy to see the adults reconciling just like a child who doesn't know what is happening but smiles just because the adults are happy.
अब जो पोएट है वो ट्रांसफॉर्म हो चुके हैं, यानी उनकी पर्सनालिटी में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आए हैं और वो अब ऐसे बच्चे बन गए हैं, ऐसे इंसान बन गए हैं जो खुश रहते हैं बड़ों को देख के कि जो बड़े हैं वो मुझे समझा रहे हैं या आपस में एक दूसरे को समझा रहे हैं, रिकनसाइल कर रहे हैं। पोएट को नहीं पता कि वो लोग आपस में क्या बात कर रहे हैं, मुझे क्या समझाना चाहते हैं, बट वो कहीं ना कहीं उनको हैप्पी देख के, उनको स्माइल करता हुआ देख के, उनको खुश देख के कहीं ना कहीं पोएट भी खुश है। Here the poet displays the innocence of a child. तो पोएट यहाँ क्या डिस्प्ले कर रहे हैं, क्या दर्शाना चाहते हैं हमें कि एक बच्चा कितना इनोसेंट होता है, कितना मासूम होता है, जिसे कुछ समझ नहीं आता। वो एक गीली मिट्टी की तरह है, उसको जैसा मोल्ड करोगे वो वैसा बन जाएगा। Next question 4, what two things are compared in the poem. तो पोम में ऐसी कौन सी दो चीज़ें जिनको आपस में कंपेयर करा गया है? आंसर है, here the light in the houses were compared to adults and the thrush to the to the adults and the thrush is compared to a child. तो यहाँ पे जो लाइट एंड हाउसेस थे, यानी जो सनलाइट थी, सूरज ढलने के बाद जो येलो लाइट आसमान में छा जाती है वो, और जो घर थे नीचे धरती पे जो घर है जिनके ऊपर वो सनलाइट पड़ रही है, वो येलो लाइट पड़ रही है, इन दो चीज़ों को एक साथ कंपेयर करा गया है अडल्ट्स यानी बड़े लोग और थ्रश नाम की बर्ड से। Here the light in the houses were compared to adults and the thrush is compared to a child. Okay, just a second. Uh, ये तो जो लाइट एंड द हाउसेज है they were compared to adults. पहला कंपैरिजन बताया गया है, सबसे पहला क्या कंपैरिजन बताया गया है कि जो सनलाइट थी और जो घर थे जिनके ऊपर वो सनलाइट पड़ रही थी, येलो लाइट पड़ रही थी, इसको कंपेयर करा गया था अडल्ट्स यानी बड़े लोगों से कंपेयर किया था जो छोटे बच्चों को कुछ ना कुछ समझाते। ये पहला कंपैरिजन है। और दूसरा कंपैरिजन क्या है कि जो थ्रश नाम की बर्ड है उसको कंपेयर कर दिया है बच्चों के साथ, छोटे बच्चों जिनको बड़े समझाते हैं। तो दो कंपैरिजन, सेकंड कंपैरिजन ये था आपका। When adults are reconciling the child, अब जो अडल्ट्स होते हैं जब वो छोटे बच्चों को रिकनसाइल करते, कुछ समझाने की कोशिश करते हैं, तो बच्चा क्या करता है, चाइल्ड स्माइल्स, क्योंकि उसे समझ ही नहीं आता, वो छोटा बच्चा है, उसका दिमाग अभी इतना डेवलप्ड ही नहीं है। Though he doesn't know what is happening, उसको नहीं पता क्या चल रहा है, वो मुझे क्या समझाना चाहते हैं, बट वो तो बस स्माइल करता है, खुश होता है। छोटे बच्चे ऐसे ही होते हैं। In the same way thrush is also feeling happy to see the light bathing the houses. उसी तरीके से जो थ्रश नाम की बर्ड है वो खुश हो रही है ये देख के कि जो सनलाइट है वो घर के हाउसेस को, घर की रूफ्स, घरों की जो छतें हैं उनको जैसे बिल्कुल येलो लाइट ने नहला दिया है, पूरा अपनी सनलाइट से भर दिया है।
तो बर्ड ये देख के, नेचर की चीज़ें देख के खुश हो रही है और खुशी खुशी में गाना गा रही है, सॉन्ग गा रही है। Though it doesn't know what is it, उसको नहीं पता ये सब क्या है, लाइट क्या होता है, सनलाइट क्या होता है, घर की रूफ क्या आती है, ये उसे नहीं पता, बस वो देख के खुश हो रही है। जैसे बड़, जैसे छोटे नहीं समझ पाते, बड़े हमें क्या समझा रहे हैं, बस स्माइल करते रहते। वैसे थ्रश नाम की बर्ड को भी समझ में नहीं आता कि ये लाइट क्या है, ये रूफ क्या है, बस वो खुश हो रही है सनलाइट को देख के, उसे नहीं पता क्या है, but she is happy and she is singing a song. तो ये कंपैरिजन हुए हैं दो इस पोम में। Next, how do you respond to the lines. अब पोम में जो आपकी तीन लाइंस थी, first three lines, I mean second, third and fourth line जो थी, इस ये जो तीन लाइंस है वो थी light chill and yellow bathes the serene foreheads of the houses. इन तीन लाइंस पे आप क्या रिस्पॉन्ड करते हो, यानी आपका इन तीन लाइनों के बारे में क्या कहना है, आपको थोड़ा सा इन लाइंस को एक्सप्लेन करना है। तो लाइट क्या है, वो सनलाइट जो सनसेट के बाद आ रही है, और सनसेट के बाद मौसम थोड़ा चिल, थोड़ा ठंडा हो जाता है और आसमान फुल येलो लाइट से भर जाता है। सीरीन का मतलब काफ़ी काम एंड काफ़ी कंपोज्ड, पीसफुल। तो जो घरों के फोरहेड है, यानी जो घरों की जो ये छत होती है, जो ये रूफ होती है घरों की, ऐसा लग रहा है कि सूरज ढलने के बाद जो येलो लाइट है उसने बिल्कुल नहला दिया है इस घरों की छत को येलो कलर की लाइट से। ओके, और काफ़ी काम एंड पीसफुल सा मौसम है वहाँ पे। अब इसके बारे में हमें क्या कहना है कि spring is the most beautiful and most loved season by everyone. अब जो स्प्रिंग सीजन है, जो वसंत का मौसम है, वो काफ़ी सुंदर मौसम है और एक ऐसा मौसम है जिसको सब लोग प्यार करते हैं कि चलो अच्छा ये सीजन आ रहा है। Poet described this scenery in a gorgeous way, और पोएट ने इस पूरी सीनरी को बहुत गॉर्जियस यानी बहुत ही प्यारी तरीके से डिस्क्राइब किया है। The calm roof tops were completely filled with the yellow light, और ये जो रूफ टॉप्स थे, घरों की जो छतें थी, बहुत काम थी और ऐसा लगा था कि पूरी सनलाइट इसके ऊपर येलो लाइट आ गई है आसमान से, from the sun. He enjoys a beautiful scenery of the nature that is getting ready to welcome the spring. तो जो पोएट है वो ये ब्यूटीफुल सीनरी, कुदरत की ये beautiful scenery, natural scenery enjoy कर रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि बस अब स्प्रिंग सीजन यानी वसंत के मौसम का वेलकम होने वाला है इस मौसम के बाद। Next, comment on the use of the phrase fresh peeled voice. अब पोम में एक फ्रेज, एक लाइन यूज हुई है फ्रेश पील्ड वॉइस, इस पे आपको कमेंट करना है कि ये फ्रेज क्यों यूज हुआ है और उसका क्या मीनिंग है पोम में। This phrase is used to describe the voice of the singing bird thrush. अब ये जो फ्रेज है वो यूज हुआ है उस बर्ड के लिए जिसका नाम है थ्रश, और ये जो बर्ड है वो क्या करती है, सिंगिंग करती है, खुश होती है, गाना गाती है। Its voice is so pleasant that as if the bird has never sung before. उसकी वॉइस इतनी प्लेजेंट है, इतनी अच्छी है, सुनने में इतना सुकून दे रही है कि ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल फ्रेश पील्ड है। इससे पहले उसने कभी गाया ही नहीं, पहली बार फ्रेश गाना हमारे लिए हमारे सामने आज पहली बार ही गा रही है, तो काफ़ी अच्छा म्यूजिक, काफ़ी अच्छा साउंड आ रहा था उस बर्ड का। The poet loved to hear it again and again, और पोएट को ऐसा लग रहा था कि मैं इस बर्ड का गाना बार बार अगेन एंड अगेन सुनता ही जाऊं बस। Okay, so children, here comes to the end of this session. I hope आपको summary and question and answers अच्छे से समझ में आए होंगे। आप चाहें तो यूट्यूब पर भी हमारे वीडियोस देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पर जाएंगे तो इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पे woven words बुक का ऑप्शन है, अगर आपको उसके वीडियोस देखने तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरे वीडियोस जो हैं उसकी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो आप इस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहे हैं। तब तक के लिए bye bye and take care.